Final जिताने के बाद Ravindra Jadeja ने कहा, मैंने ये ट्रॉफी सिर्फ और सिर्फ Mahendra Singh Dhoni के लिए जीती। धोनी के सेनापति का बल्ले और गेंद से गदर मचाना जरूरी। धोनी की हर उम्मीदों पर खरे उतरे जड्डू। धोनी के लिए चेन्नई के हर खिलाड़ी ने लगाई जान। Final जीतकर सर जाडेजा ने दिया धोनी को सम्मान। विनिंग चौका लगाते ही खुशी से धोनी की आंखों में आ गए थे आंसू। जाडेजा ने सीने से लगाकर दिया दिलासा। CSK को आईपीएल दो हज़ार तेईस जिताने के बाद Ravindra Jadeja ने कहा कि मैंने ये ट्रॉफी सिर्फ और सिर्फ Mahendra Singh Dhoni के लिए जीती। माही भाई, आपके लिए कुछ भी। बीते सीजन Ravindra Jadeja से चेन्नई की कप्तानी वापस लेकर माही को सौंप दी गई थी और तभी से दोनों खिलाड़ियों के बीच मीडिया का एक वर्ग अनबन की खबरें फैला रहा था। Ravindra Jadeja और Mahendra Singh Dhoni के बीच मनमुटाव की आशंका जता रहा था। Ravindra Jadeja ने अपने बयान से ऐसी बातें करने वालों को करारा जवाब दिया। जड्डू ने अपने माही की खातिर आईपीएल जीतने के लिए मेहनत बेहिसाब किया। Gujarat Titans Chennai super kings से कहीं मजबूत टीम थी। बल्लेबाजी से लेकर गेंदबाजी तक सब में जीती भारी थी। अगर उसे पस्त करना था तो Mahendra Singh Dhoni के सबसे बड़े सेनानी का बल्ला और गेंद से गदर मचाना जरूरी था। Ravindra Jadeja को अक्सर वो नहीं मिलता जिसके वो हकदार हैं। इस आईपीएल सीजन भी जाडेजा के आउट होने के बाद माही बल्लेबाजी करने के लिए आते थे। ऐसे में फैंस Ravindra Jadeja के आउट होने की दुआएं मांगते थे। ये किसी भी खिलाड़ी के लिए सबसे दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थिति होती है। पर सर जाडेजा रुके नहीं। उन्होंने CSK को आईपीएल सोलह का Final अपने दम पर जिता दिया। तमाम फैंस को CSK लाइनअप में अपना महत्व बता दिया। जिस तरह मुंबई इंडियंस के टिम डेविड ने क्वालिफायर दो में कैच टपकाकर गिल का बड़ा शतक बनवाया था, इस बार भी दीपक चाहर दूसरे ओवर में ही वही काम कर चुके थे। कैच छूटने के बाद शुभमन गेंदबाजों पर टूट पड़े थे। Ravindra Jadeja को सातवें ओवर में पहली दफा माही ने गेंदबाजी का जिम्मा दिया, इस उम्मीद में कि जड्डू शुभमन को पवेलियन का रास्ता दिखा देंगे। लगातार विकेट टू विकेट गेंदबाजी करने के बाद सर जडेजा की अंतिम गेंद flat length ball around off, गेंद ने टप्पा खाने के बाद बल्ले के आउटसाइड एज के पास से शार्प टर्न लिया और गिल वापस क्रीज के अंदर आने में एक पल के लिए चूक गए। विकेट के पीछे थाला ने बिजली के फुर्ती से शुभमन गिल को बीस गेंद में उनतालीस रन बनाने के बाद स्टंप आउट कर दिया। Ravindra Jadeja ने माही से इशारों में पूछा और धोनी ने आउट का निर्णय दे दिया। अब कोई डी आर एस ऐसा तो है नहीं जो माही का निर्णय पलट दे। जड्डू ने सबसे बड़ा शिकार कर लिया था। रन चेज में CSK को जीत के लिए दो गेंदों में दस रन की दरकार थी और सामने अंबाती रायडू और Mahendra Singh Dhoni को अपने पिछले ओवर में बैक टू बैक पवेलियन भेजने वाले मोहित शर्मा थे। वो लगातार सटीक यॉर्कर डाल रहे थे। ऐसे में सर Ravindra Jadeja ने आखिरी ओवर की पांचवी यॉर्कर गेंद पर डीप इन क्रीज खड़े होकर लॉन्ग ऑफ के ऊपर से गगनचुंबी छक्का जड़ दिया। ये कॉन्फिडेंट बल्लेबाज का कॉन्फिडेंट शॉट था। Ravindra Jadeja को मालूम था कि जब तक वो मैदान पर हैं, CSK के लिए मुकाबला हार के तौर पर खत्म नहीं हो सकता। अंतिम गेंद पर चार रन बचे थे। करोड़ों क्रिकेट प्रेमियों की सांसें अटकी थी। Ravindra Jadeja को यह मुकाबला किसी भी हाल में अपने थाला के लिए जीतना था। मोहित शर्मा ने दबाव में पैड्स पर लोअर फुल टॉस डाल दी। सर जाडेजा ने इसे आसानी के साथ फाइन लेग बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए भेज दिया और Chennai super kings के नाम पांचवी दफा आईपीएल का खिताब आ गया। सर जाडेजा का धोनी को ट्रॉफी डेडिकेट करना बताता है कि माही और जड्डू के बीच आज भी बेशुमार प्यार है।